भक्ति योग से बात को आरंब किया भक्ति योग क्या होता है? पतर पतनी दोनों मिलते हैं तो नो से दस महिनी के बाद एक संतान का जन्म होता है लेकिन भक्ति और भगवान दोनों आपस में मिलते हैं तो वहाँ एक नहीं वहाँ दो संताने होती है और वडन है कि जनत्यासु सीग रही आसु माने सीग रही दोनों के मिलने से सीग रही दो संताने पैदा होती है वेराग्यम ज्ञानम चा यदही तुखम एक अनाम है ज्ञान और एक अनाम है वेराग्य बहुत ध्यान से सुनना जब हम भजन करते हैं और अपना भजन भगवान को समर्पित करते हैं तो उसे दो चीज़ें मिलती है एक है ज्ञान और एक है वैराग्य ज्ञान उसे कहते हैं जो हमें इस्वर से जोड़ दे और वैराग्य उसे कहते हैं जो हमें संसार के भोगों से निवरुत कर दे परमात्मा के भजन से ये दोनों चीज़ें मिलती हैं ये भागवत का सिद्धान तह सुने वागवान के आते प्रसन्न होने पर हमारा भगती योग बढ़ता है भगती योग का मतलब हमारा भजन भगवान ने सुईकार कर लिया भक्ति और भगवान का मिलना ही भक्ति योग है जब ये दोनों आपस में ऐसे मिलते हैं जैसे संसार में पत्व पत्नी का मिलाप उन दोनों के मिलने से एक संतान जनम लेती है और इसको नो से दस महीने लगते हैं जनम लेने में लेकिन भगती और भगवान जब आपस में मिलते हैं तो जनत्यासू, आसू सिग्र, देर नहीं, बिल्कुर सिग्र ही, यहां भी दो संताने पैदा हो जाती हैं, एक का नामे वेराग्यम, दूसरे का ग्यानम्च, यद ही तुकम, दो हैं ग्यान और वेराग्या, ग्यान क्या है जो हमें इस्वर से जूड़ता है, उसे ज्यान केते हैं, और वेराग्य क्या है, जो हमें संसार के भूगोंशे, संसार की कामनाओं से निवरत कर देता है, उसको वेराग्य केते हैं, समझ में आ रही है, तो मरी मराई तलिया मत बजाय करें, तो यहां से कथा को आरेम किया दोनों चीज़ें जीवन में बहुत जादा जरूरी है ज्ञान भी चाहिए और वेराग भी चाहिए ज्ञान का मतलब किताबें पढ़ लेना नहीं है ज्ञान का मतलब है इस्वर के इस्मर्थी हो जाए देह से उठी जाए मैंने ऐसे महापरसों को देखा है अपने ग्यान में बहुत आगे बढ़ चुके है लेकिन वो फिर भी हम लोगों से बात करते है वह उनकी बड़ी महिमा है उन्हें इस संसार से कुछ भी नहीं चाहिए उनका किया गया सदकार अही प्रकृती का संदर बढ़ा रहा है ऐसे बड़े स्रिष्टम महापरसों से मेरी मुलाकात होई है उनका इतना सुनहरा जीवन है इतनी मस्ति का जीवन है उनको ना उन्हें पहनने पर ध्याने ना खाने पर ध्याने ना दुनियादारी से ध्याने चाहाए उनकी कोई स्वती करें, चाहाए उनकी कोई गालियां दें, उनकी कोई फरक नहीं पड़ता ऐसे महापुरस यहन्या अपने आपका होसी नहीं है बिल्कुल और ऐसे महापुरस दुनिया के उपर क्रपा की वर्सात कर रहे हैं दोनों चीज़ườiं उनकी अंदर होते हैं, इस वरसे जुढ़े हैं इसलिए उनके पास ग्यान है संसार से कुछ नहीं चाहिए इसलिए उनके पास बैराग्य है और जिसके पास ग्यान और बैराग्र भगती सबसंद कर दो अपने आपको पहले समझो तो भी भगवान को समझ पाओगे। ये ज्याने, अब कच्छु नाथन चाहिए मोरे, ये वेराग्ये है। भक्ती क्या है, आज नाथन कहा न पावा। आज नाथन में कहा न पावा। मिटही दोस। कृपा तो आपने यसी कर दी है। अब क्या चाहिए। मुझे आपकी क्रपा से सब कुछ मिल गया, आप मिल गया, क्या चाहिए। तीनों चीज हैं, तब ही तो उसके हिर्दे की नौका में भगवान आके बैटे। तो स्रीमत भागवत जी आपकी हिर्दे रूपी नाव में भगवान को आके विराजित कर देती है। पूर्व के भागवत के वक्ताओं को आप देखिए। भगवान के लिए फूट फूट करके रोते थे। भगवान की हाथ की हतेली पर रखेवी स्वामगरी का भोग लगाते थे। इस्वर था, इस्वर है और इस्वर रहेगा।